मैं डॉक्टर लक्ष्मी नारायन प्रवक्ता इतिहास राज के माडल संस्किर्ती वरिष्ट माध्मेक विद्याले ततारपुर इस्तमुरार रेवाडी हरियाना आप सभी विद्यार्थियों का आज के व्याख्यान में स्वागत करता हूँ आज का अपना उपविशे है हडपा संस्किर्ती में जन जीवन प्यारे विद्यार्थियों जन जीवन से अभीप्रा यह है कि हडपा संस्किर्ती के लोगों का राजनितिक, आर्थिक, सामाजिक और धार्मिक जीवन कैसा था इस भाग में हम यह जानने का परियास करेंगे कि उन लोगों का रहन सैन खान पान आधी कैसा था वो किस प्रकार के काम धंदे करते थे, उनका शासन कैसे चलता था, वो किस की पूजा करते थे, उनके रिती रिवाज कैसे थे, आधी आधी बातों को जानेंगे सबसे पहले देखते हैं उनका राजनीतिक जीवन हडपा लोगों के राजनीतिक जीवन के बारे में निश्चित रूप से कुछ कहना अभी असंभाव है क्योंकि अभी तक हडपाई लीपी को पढ़ा नहीं जा सका है इस कारण से विद्वानों में मत भेद हैं पहले जानते हैं राजा के बारे में पहले प्रशन यह उठता है कि राजा कौन होता था उस तथा उसका चैन कैसे होता था इस बारे में निश्चित रूप से कुछ नहीं कहा जा सकता परंतु खुदाई से मिले तर्थ्यों के आधार से हम कुछ अनुमान अवश्य लगा सकते हैं कि राजा कौन होता होगा हडपक हुदाई में सामान्य नगर के साथ हमें उचे छेत्र पर वैभा विशाली निर्मान कारिय मिला है यहां बड़े बड़े कमरे वाले विशाल भवन मिले हैं जिन्वे ये विशाल भवन स्तंभों पर बने हैं तो कई जगें इन विशाल भवनों को अंदर से अनेक भागों में बाटा भी गया है ये राजा के परिशद या जन्ता के साथ मिटिंग हाल थे या व्यापारी के गोदाम थे ये आज भी हम ठीक ठीक अनुमान नहीं लगा पाए हैं आओ इस चित्र का निरक्षन करते हैं ये अडपा की खुदाई में मिला एक नगर है महन जोदडो इसको ध्यान से देखें कि एक तरब उचा निर्मान कारिये है ये नगर दुर्ग का छेत्र इसको कहा गया है ये उचे छेत्र को नगर दुर्ग कहा गया है ये निचला नगर है ये विशाल सनानागार हमें मिला है उसका चित्र है सात में और ये शामान नगर दिखाई दे रहा है इसको निचला नगर कहा गया है अब इस चित्र में भी हम देखते हैं उचे स्थान पर बने किले नुमा स्थान देखो ये उचे स्थान पर बना हुआ एक स्थान है जो नगर दुर्ग चित्र कहलाता है और इसके नीचे ये सामान्य नगर है इन तथ्यों के आधार पर ही हम यह अनुमान लगा सकते हैं कि प्रतेक नगर का अपना राजा होता होगा पहला नुमान तो ये हुआ दूसरा नगर के उचे स्थान पर प्रोहित रहता होगा और वो ही धार्मिक कारियों के साथ साथ राजकारिये भी देखता होगा तीसरा अनुमान नगर का व्यापारी राजा का कारिये भी करता होगा क्योंकि उंचे स्थान पर हमें दुर्ग छेतर में हमें गोदाम भी मिले हैं तो ये तो रहा राजा के बारे में हमारा अनुमान अब राजा क्या कारिये करता होगा वहां के निर्मान कारिय और नगरों की बसावट से हम अनुमान लगाते हैं राजा के द्वारा कारियों के बारे में हमें शिर्फ अनुमान ही लगा सकते हैं राजा नगर के जगडों को सुल जाता होगा नगर की साफ सफाई रोसनी वे निर्मान कारिये योजना से हो इसका ध्यान रखता होगा उबोग की सभी वस्त्वे नगर में उपलब दो ये विवस्था करता होगा भू राजा सुवे अन्यकर इकठा करना और उसको उचित जगह पर खर्च करने का कारिये भी राजा करता होगा ये हमारा एक अनुमान लगाया हुआ राजा का चित्र है प्रोहित राजा येनि के धार्मिकारियों के साथ साथ राजकारियों को भी देखता होगा ये प्रोहित राजा का चित्र कहलाया है ये मूर्ती कहलाई है ये मूर्ती देखिए प्यारे विद्यार्तियों ये प्रोहित राजा की मूर्ती है ये राजा का कारिये करता होगा साथ ही धार्मिक कारिये भी करता होगा साथ में देखो इसने चद्दर कैसे ओड़ी हुई है इस बहां से ये नीचे चली गई दाड़ी बड़ी हुई है और चेहरे पर देखो तिलक लगा है माथे पर आर्थिक जीवन हडपा लोगों के नगरों को देखकर ये सपस्ट होता है कि उनका जीवन बड़ा ही समरद्ध जीवन था इनकी समरद्धी का क्या कारण हो सकता है ये उस समय के तथ्यों से ही सपस्ट होता है तो आर्थिक जीवन में पहला उनका परमुख व्यवसाय क्रिशी हडपा के लोगों का मुख व्यवसाय क्रिशी था इसका कारण यह था कि सिंदु नदी के आसपास का छेतर बहुत उप्चाओ था शिंचाई नदियों द्वारा होती थी नदी पर ये लोग बांध बनाना जानते थे कुमों और ढीकली के माध्यम से भी ये लोग शिंचाई कारिये करते थे उट और बैल से हल चलाते थे हल के परमान हमें खिलोनों से मिलते हैं वहीं हल की नालिया हमें काली बंगा से मिली हैं नालिया जिनको हम आम बासा में खूड कहते हैं चॉलिस्तान वे बनावली से खिलोना हल मिले हैं शोर्तु गही से नहर के अवसेश मिले हैं पंजाब सिंद से कुओं के दोला वीरा से जलाश्य के सिचाई के प्रमान हमें मिलते हैं एक साथ कई फसले उगाई जाती थी गेहूं जो चावल बाजरा कपास तिल सफेद चना आदी की क्रिशी करते थे ये क्रिशी उपकरण हम देख रहे हैं प्यारे विद्यारतियो ये हल है ये हल का एक खिलोना मिला है हमें ये इसकी फाल है जो जमीन को काटती है ये जो छिदर दिखाई दे रहा है ये जो छिद्र दिखाई दिया है इससे बैल या उट के साथ यहां से इसको जोडते थे ये अन्य धातू की फाल हमें मिली हैं जो जमीन को काटने के काम आती थी हल में लगाते थे इसको ये फाल है ये कुलहडा है अन्य ओजार भी मिले हैं ये एक हैंडल है ये बड़ाई द्वारा लक्डी को प्लेन करने का रंदा है ये अन्य का थोड़ा है इसी तरह से अन्य ओजार भी हाम देख रहे हैं कुलहडे आदी पशू पालन हडपा के लोग पशू का पालन मुख रूप से दूद क्रिशी कारिये वैबोजा डोने के लिए उन के लिए वैमास के लिए करते थे बैंस, उूट, गदा, बैल, गाय, कुत्ता, सूर, खरगोश, बतक, मोर, मुर्गी तोते आदी ये पालते थे हडपा संस्किर्ती के लोगों को गोडे का ग्यान नहीं था उद्योग हडपा में शिल्प उद्योग जैसे मटके बनाना, आभूशन बनाना, मूर्तियां बनाना, कपड़े बनाना, रंगना, विभिन प्रकार के कपड़ों के डिजाइन तयार करना, धात्वों के भरतन बनाना, किर्शी के ओजार बनाना, हतियार बनाना, मुहरे बनाना, भवन बनाना फरनीचर बनाना छकड़े बनाना छकड़े बेल गाड़ी को बोलते हैं और खिलोने बनाना इस प्रकार के उद्योग इनके हमें मिले हैं व्यापार तथा वानिज हडपा का व्यापार तथा वानिज काफी उन्नत था देश विदेश के साथ व्यापार होता था व्यापार जल और स्थल दोनों मारगों से होता था जल से व्यापार के उसे समय गुजरात के लोथल से बंदर गहां के रूप में मिले हैं व्यापार मगान दिल मुन तथा मैस्व पोटामिया से होता था विदेशों से सोना चांदी तांबा स्रंगार की वस्तवें तथा मुल्यवान पत्थर मंगवाते थे जबकि विदेशों को सूती कपड़ा आबुशन मोती हाथी दात वे अन्य वस्तवें जिनमें मोर लंगूर बंदर आधी जानवर भी सामिल थे इनका निर्यात करते थे लोथल में विश्व की सबसे प्राचीन बंदरगा के अउशेस इन अउशेसों में हम देखते हैं कि इन दोनों साइडों में ये माल रखने की जगह थी इधर भी ये चबूत्रे बने हैं उधर दूर समुद्र है और समुद्र से जाज यहां तक आते थे इस तरह से ये हमें बंदरगा के अउशेस मिले हैं और संसार की प्राचीन तम बंदरगा के अउशेस ये कहलाए हैं तोल तथा माप व्यापारिक स्विधा के लिए तोल माप की स्विधा भहुत ही अच्छी थी बाट व्य मापक ओजार हमें मिले हैं बाट खूम मिले हैं कुछ बाट तो इतने बड़े हैं कि उनको रसी की सायता से उठाया जाता होगा बाट जादातर चर्ट नामक पत्थर से मिले हैं ये बाट हमें विविन स्थानों से मिले हैं परंतु इन बाटों में एक रूपता पाई गई है ये बाट सरकारी नियंतरण में तयार होते होंगे ये इस बात का पर्मान हैं ये सभी बाट एक अनुपात दो अनुपात चार अनुपात आठ शोड़ा बतिस चोशट के अनुपात में बने मिले हैं ये नीचे हम चित्र में देख रहे हैं ये तराजू है इस तरह से बाट हैं छोटे चोटे से छोटा बाट ये देख रहे हैं हम ये बड़े बाट भी हैं तो इस तरह से चर्ट पत्थर के बाट हमें मिले हैं सामाजिक जीवन खुदाई से मिले तर्थों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि इन लोगों का सामाजिक जीवन बड़ा ही शम्रद्ध रहा होगा सामाजिक जीवन की विशेषताइं देखते हैं पहली सामाजिक जीवन की काई होती है परिवार हडपा लोगों के समाज की पर्मुक इकाही परिवार थी परिवार में दादा, दादी, माता, पिता सभी साथ रहते होंगे क्योंकि मकान बड़े-बड़े मिले हैं परिवार मातर सतात्मक भी हो सकते हैं क्योंकि इस्त्रियों की जो मूर्तियां मिली हैं उनसे ये अनुमान लगाया जा सकता है। दूसरा सामाजिक वर्गी करन। समाज कैसे और किस प्रकार विभिन वर्गों में विभाजित था। इसकी सपस्ट जानकारी अभी हमें नहीं है। परन्तु इतना अनुमान अवश्य लगाया जा सकता है कि ये सासक वर्ग, धनी वर्ग, मध्धम वर्ग और निम्न वर्ग में बटा होगा। ये अनुमान वहाँ पर मिले मकानों के आउशेशों के आधार पर लगाया गया है। भोजन वे पसुपालन हडपा में खुदाई में विभिन अनाजों के दाने मिले हैं। जैसे गेहू, बाजरा, जो डाले, सफेद, चना, तिल आधी मिले हैं। इसके साथ ही उँट, भेड, बकरी, भैं, सुवर आधी पस्वों की हड़ियां भी मिली हैं। जिनको दूद, मास, वैहल, वैबोजा ढोने के काम में लेते होंगे। ये चित्र हैं घरेलू उप्यों के बरतनों के। ये बरतन धातू के हैं, दोनों बरतन ये बीच में रखे हैं, ये धातू के बरतन हैं, ये भी धातू के बरतन हैं। ये परात है और ये बड़ा मटका है धातू का इसी तरह से ये मिट्टी के बरतन का बड़ा मटका है ये धकन समेथ बड़ा मटका मिला है ये मटके का स्टैंड है किस तरह से किस स्टैंड तूट गया ये धकन है मटके का ये गिलास है मिट्टी के उस समय के पानी पीने के ये अन्य छोटे बरतन है वस्त्र वे आभूशन सूती वे उनी वस्त्रों के प्रमाण हमें मिले है पुरुष धोती बनियान जो कुर्ते की तरह ही थी पहनते थे परंतु उपरी अंग को जादातर चद्दर से ढखते थे इस्त्रियों की अनेक वस्त्र पहने हुई वस्त्र मूर्तिया हमें मिली है जिस यनुमान लगा सकते हैं की मैलाएं लहंगे का परियोग करती थी आबूषण इस्त्रियों पुरुष दोनों ही पहनते थे शरीर के सभी अंगों का आबूषणों से अलंकरत करने के बड़े ही शोकिन थे हार चूडियां बाजूबंद कमरबंद नथनी कानों की बालियां पाजेव आधी ये लोग पहनते थे सोना, चांदी, तामबे, हड्डियां, वैकीमती, पत्थर के बने आबूषण भी पहनते थे कई जगे मिट्टी के बने मन के भी मिले हैं, तावीज, आधी भी ये लोग पहनते थे हार स्रंगार, हार स्रंगार के लोग बड़े शोकिन थे इस्त्रियां लंबे बाल रखने की शोकिन थी, स्रंगार का विभिन प्रकार का सामान हमें मिला है जैसे दरपन, हाती दात की कंगी, शिंगार दानी, विभिन प्रकार के सुगंधित तेलों, पाउडरों और सिंदूर का परियोग करती थी पुरुष भी दाड़ी वे मुच रखने के शोकिन थे मनोरंजन के शाधन, ये लोग बड़े ही आमोद पिरिये थे शत्रंज वे चोपड खेलना, पसू पक्षी पालना, और उनकी लड़ाईयां करवाना मचली पकड़ना वे शिकार करना इनके मनोरंजन के साधन थे डोल वे वीना जैसे संगीत यंत्र बजाना, नाचना, गाना भी मनोरंजन के साधन थे बच्चे विभिन प्रकार के मिट्टी के खिलोनों से खेलते थे जैसे बैल गाडी, सीट या जुन्जने आदी चित्र में विद्यार्तियों हम हडपाई लोगों के आभूशन देख रहे हैं ये माला है, ये मनिये हैं, ये सोने से बना हुआ हार है जो सेरनक डिजाइन में बनाया गया है इधर और अन्ना आभूशन रखे हैं, गले में पहनने के ये बादू बन्द हो गयरा और अन्ने प्रकार के आभूशन हम देख रहे हैं प्यारे विद्यार्तियों ये हमें वहाँ से एक तामबे का दरपन मिला है ये हाथी दात का कंगा है और ये स्रंगार दानी है जिसमें पाउडर या सिंदूर या अन्ने स्रंगार का सामान रखते होंगे ये बच्चों के खेलने के खिलोने हमें मिले हैं मिट्टी के भी हैं और दातू के भी कुछ खिलोने मिले हैं ये देखो इसी तरह से ये बैल गाड़ी के साथ खिलोना है ये दूसरा बैल गाड़ी और सामान रखते होंगे इस तने बच्चे खेलते होंगे ये देखो बैल गाडी में सवारी बैठी है तो कितने डिजाइन दार खिलोने ये लोग बनाते थे प्यारे विद्यारतियों हमारे सामने चित्र हैं चोसर और सत्रंज के ये चोसर के पासे हैं और ये सत्रंज है ये सत्रंज के मोहरे दिखाई दे रहे हैं पत्थर के उपर सत्रंज के खाने बनाए गए हैं मरत्कों का संसकार हडपा लोगों में मरत्कों के अंतिम संसकार की अनेक पर्थाएं थी शवों को जलाना और उनकी राग को मिट्टी के बरतन में रखकर दबाना शवों को दबाना और उनके शव के साथ उनके उप्योग की वस्तवें मरत्भांड वे आपुशन आदी रखना तीसरा है शवों को खुले में छोड़ देते थे तथा जानुरों द्वारा खा लेने के बाद कंकाल को दबा देते थे और तो था नदियों में भी शव को बहा देते थे इस तरह से ये मृत्दे का संसकार करते थे प्यारे विद्यार्थियों इस चित्र में हम एक जगें इकठे शवों को देख रहे हैं ये शव बाड या महमारी से मारे गए लोगों के होंगे जो बाड की मिट्टी से यां दब गए होंगे परन्तु कुछ हित्यासकार इनका गलत अर्थ भी निकालते हैं वो कहते हैं कि आरियों के आकर्मन से ये लोग मारे गए और दिरे दिरे इनके शव मिट्टी में दब गए परन्तु ये कैसे संभव है उस जमाने में तो जंगली जानवर भी भहुत होते थे क्या वो इन सवों को उठा कर खीच कर नहीं ले गए और शव इतनी जल्दी मिट्टी में कैसे दब जाएंगे सेकडो साल की प्रकिरिया से एक नगर मिट्टी में दबता है परन्तु बाड की मिट्टी से ऐसा जल्दी संभव हुआ होगा क्योंकि बाड की चपेट में आकर के ही ये लोग मरे होंगे और बाड के कारण से ये वहीं पर मिट्टी से दफन हो गए होंगे प्यारे विद्यारतियों एक और शव हम देख रहे हैं चित्र में ये उल्टा सोय वहे व्यक्ती की तरह है साथ में इसके बरतन रखे हुए हैं उप्योग के मिट्टी के ये जोडे के साथ एक दफन कंकाल हमें मिला है साथ में ही योग मुद्रा में दफन एक योगी का कंकाल भी मिला है प्यारे विद्यारतियों ध्यान से देखिए ये योग मुद्रा में बैठा हुआ योगी है जिसके हाथ उसके घुटनों पर हैं धार्मिक जीवन हडपा लोगों का धार्मिक जीवन भहुत उन्नत था उनके रिती रिवाज और धार्मिक विश्वाज आज भी हिंदु समाज में देखने को मिलते हैं देवी की पूजा हडपा संस्कृति के लोग देवी की पूजा करते थे क्योंकि कई जगें देवी की मूर्तियों पर धुए के धब्बे मिले हैं जो इनके सामने घी तेल के दीपक दूब बत्ति आदी जलाने से हुए होंगे मातर देवी की भी मूर्ति मिली है और एक जन्नी देवी की भी मूर्ति हमें मिली है आगे चित्र में हम दिखाएंगे शीव की पूजा के भी परमाण मिले हैं यहां हमें सीव की पूजा के अनेक स्थानों से अनेक प्रकार के परमाण मिलते हैं महुन जोदडों से प्राप्त तीन मुखों वाली मुहूर में योगी की मुद्रा में समाधी लगाए हुए दर्साया गया है उसने लंबे सींगों वाला मुकुट पहन रखा है इसके इर्द गिर्द चार जानवर दाईं और हाथी और शेर तथा बाईं और गेंडा वे सांड दिखाई गया है उसके सिंगासन के नीचे दो हीरन खड़े हैं यह सीवी है जो आज भी हम विभिन नामों से पुकारते हैं जैसे तिर्मुखी पसुपती योगेश्वर आधी प्यारे विद्यार्थियों हमारे सामने दो चित्र हैं जो मात्र देवी के चित्र हैं पहले को जन्नी माता का चित्र माना गया है इनके शिर्पर कितना सुन्दर मुकुट है अच्छे गहने पहन रखे हैं और विशेश ध्यान करने की बात ये है कि इसके यी नाभी से एक पोधा अंकुरित हो रहा है नाभी से पोधा अंकुरित होना ये संदेश देता है कि माता के गर्ब से ही बच्चे प्राप्त होते हैं और इस तरह से इस्त्री की जन्नी देवी के रिप में पूजा की गई है दूसरा चित्र भी मात्र देवी का है ऐसी अनेकों मूर्तियां हमें मिली है अच्छा इसने अपने सिर पर ताज पहन रखा है साथ ही अच्छे आभूशन पहन रखे हैं और नाचने की मुद्रा में है ये भगवान पसुपति नाथ का चित्र है ये दो मौरे हमें मिली है इनको ध्यान से देखिए एक मौर में भगवान शिव योग मुद्रा में बैठे हैं और सींगों वाला मुकुट पहन रखा है साथ में हाथी है सेर है बैल है गेंडा है नीचे देखिए इनकी ये हीरन खड़ा है तो सभी हिंसक और अहिंसक जानौरों के रक्षक भगवान शिव को माना गया है इसलिए भगवान शिव को हम पसुपति नाथ भी कहते हैं पस्वों तथा वरक्षों की पूजा के भी परमान हमें मिले हैं हडपा से मिली विभिन परकार की मुहरों से ये स्पष्ट होता है कि ये लोग पस्वों और पेडों की पूजा करते थे आज भी हिंदू समाज में ये पूजा परचलित है ये लोग शांड हाथी गेंडा चीता अधी की पूजा करते थे एक देवी की मूरती मिली है जो दो शेरों को गर्दन से पकड़े हुए है देखकर लगता है कि ये मादुरगा का आरंबिक रूप है अनेक मूरों से पीपल के चित्र भी मिले है जो पीपल पूजा आज भी हम करते हैं अन्य धार्मिक विश्वास कई पत्थर वे चले ऐसे मिले हैं जो किशी धार्मिक विश्वास को परकट करते हैं लिंग वे योनी के अनेक चित्र और अवशेश मिले हैं जो आज भी हम सीव रूप में पूजते हैं ये लिंग संसार में शर्जन सक्ति को दरशाते हैं बहु सूर्य की पूजा के प्रमान मिले हैं लोथल काली बंगा तथा बनावली से हवनकुंड मिले हैं तावीज भी मिले हैं जो ये स्पष्ट करते हैं कि ये लोग भूत प्रेत आदी में भी विश्वास करते थे कई प्रकार के अंध्विश्वास इन लोगों में रहे होंगे ऐसा हम इन से अनुमान लगाते हैं ये देखो विद्यार्थियो लिंग और योनी की पूजा के अवसेश ये खुदाई में हमें एक विशाल शिवलिंग मिला है ये देखिए इसी तरह से ये लिंग योनी का चित्र है ये नीचे भी लिंग योनी की पूजा का चित्र है रखे हैं जो आज भी हमारे सादू महात्मा रखते हैं दो चित्र हम देख रहे हैं एक चित्र में हम एक सींग वाला पूजने पसू देख रहे हैं ये पसू आज भी इस प्रकार का अस्तित्तु में नहीं है ये क्या था इसके बारे मनुमान नहीं लगा पाए हैं परंतु ये एक सिंग वाला श्रेंगी पसु माना गया है और इसकी पूजा करते होंगे ऐसा अनुमान है क्योंकि इस चित्र के सामने हमेशा ये वाला इससा भी हमें मिलता है इसी तरह से एक कूबड वाला बैल है जिसको आज भी हम पूजते हैं ये हडपा के विभिन पूजनिये चित्र हम देख रहे हैं ये देखे दाई तरफ ये पीपल का चित्र है साथ ये बैल खड़े हैं इनकी हम पूजा करते हैं पीपल की पूजा करते हैं ये दिचे देखिए पीपल के पत्तों वाला एक चित्र है फिर बाई तरफ ये उपर देखिए ये शरप ये अनेक प्रकार के जानवर और साथ में भगवान शिव बैठे हैं इसी के नीचे हम देख रहे हैं एक महिला दो शेरों को गर्दन से पकड़े हुए है नीचे हाथी है तो ये मादुरुगा का आरंभिक रूप माना गया है तो विभिन प्रकार की पूजाएं हम इसमें देख रहे हैं आविद्यार्थियो अब पढ़ते हैं हडपा संस्कृति के पतन के कारण पहला कारण बाड अचानक नदियों में बाड आई होगी और कुछ लोग मर गए होंगे तो सेज लोग पलाइन कर गए होंगे भूकम हो सकता है अचानक बड़ा भूकम पाया हो और लोग दब कर मर गए होंगे क्योंकि अने घरों से में सो मिले हैं इसलिए यह अनुमान लगया गया है तीसरा अगनी कुछ विद्वान बलोची स्थान में जलने के प्रमान मिलने पर अनुमान लगाते हैं कि आचानक कोई अगनी कांड हुआ होगा जिससे यह नष्ट हो गई है चोथा है परियावरन एसंतुलन जान मार्सल वे डॉक्टर रोनाल्ड यह मानते हैं कि ज्यादा जंगल काटनेशे वर्षा नए होने के कारण सूखा पड़ा होगा और यह लोग स्थान छोड़ कर चले गए होंगे पांचवा महमारी कोई महमारी आई होगी और यह सब खत्म हो गए होगे छटा बढ़ती जनसंख्या बढ़ती जनसंख्या एसंतुलन के कारण यह सबता नष्ट हो गई होगी साथवां व्यापार में गिरावट प्रोफेसर आरज सर्मा का कहना है कि व्यापारी गिरावट के कारण राजनितिक एहस्तिरता आयोगी और ये लोग इधर उधर चले गए होंगे आठवां एक कारण आरियों का आकर्मन कुछ विद्वान इसको कारण मानते थे परन्तु आधुनिक खोजों ने ये परमानित कर दिया कि ये आरंभिक आरिये ही थे हमने भी अनेक परमान देखे हमने देखा भगवान शीव का योग मुद्रा में चित्र और एक योगी का चित्र आज भी हम इशी मुद्रा में बैठ कर योग करते हैं फिर भगवान शिव की पूजा आज भी हम करते हैं इसके अलावा सादू संतों के कमंडल मिले हैं जो आज भी सादू रखते हैं फिर प्रेकरती पूजा के प्रमान मिले हैं पीपल के पूजा के प्रमान मिले हैं पस्वों की पूजा के प्रमान मिले हैं बैल की पूजा के प् पुजनिये हैं इस तरह से अनेक प्रमाणों से शिद्ध होता है कि हडपा ही लोग आरंभिक आरिये थे आरंभिक ही सनातन संस्कृति के लोग थे इसी के साथ आज का हमारा यह व्याक्ष्यान समाप्त होता है अब कुछ अब्यास के प्रश्ण हडपा के आर्थिक जीवन पर प्रकास डालिए हडपा का सामाजिक वैधार्मिक जीवन कैसा था हडपा मेराजा के बारे में विद्वानों के क्या विचार है और एक बड़ा प्रस्ण लिखना है हडपा के जन जीवन पर प्रकास डालिए इसी के साथ हमारा आज का व्याख्यान समापत होता है आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद